आप देख रहे हैं पावर ब्रेकफास्ट। एक बार देख लेते हैं एसजीएक्स Nifty को। हालाँकि जो क्यूज इंटरनेशनल मार्केट्स आज वो पॉजिटिव ही है, बहुत ज्यादा बढ़त तो नहीं है। एसजीएक्स Nifty में भी बिल्कुल फ्लैट ट्रेड करा है 9636 के लेवल्स पर, लेकिन नजर रहेगी आज एक बार फिर से पूरे ही बैंकिंग स्पेस पर और हाईली लीवरेज्ड कंपनीज पर, क्योंकि NPA को लेकर जो कवायद है वो काफी तेज हो गई है। रिजर्व बैंक ने NPA पर बैंकों को एक बार फिर चेतावनी दी है। RBI ने बैंकों से कहा है कि 55 सबसे बड़े NPA पर खातों के मामलों को 6 महीने में सुलझाएँ या फिर Bankruptcy की प्रक्रिया अपनाने के लिए तैयार रहें। सूत्रों के मुताबिक RBI ने कहा है कि अगर 6 महीने के भीतर इन 55 NPA खातों का मामला नहीं सुलझता है तो बैंकों से कहा जाएगा कि वो इनके खिलाफ Insolvency की प्रक्रिया अपनाएँ। सूत्रों का यह भी कहना है कि Insolvency की प्रक्रिया अपनाने से पहले RBI बैंकों को समय देना चाहता है। इससे पहले RBI 12 सबसे बड़े NPA खातों को Insolvency के तहत सुलझाने का सुझाव दे चुका है। ये वो खाते हैं जिन पर 5000 करोड़ से ज्यादा NPA हैं और इन 12 खातों पर कुल NPA का 25% हिस्सा है। बैंकों का फिलहाल 8 लाख करोड़ से ज्यादा NPA भी बने हुए हैं। और एनपीएस को लेकर रिजर्व बैंक ने ओवरसाइट कमेटी का विस्तार किया है। इस कमेटी में अब 3 और सदस्यों को शामिल किया गया है। एस रमन, जानकी वल्लभ और पी कुमार ओवरसाइट कमेटी यानी RBI की निगरानी कमेटी के नए सदस्य होंगे। कमेटी में एमबीएन राव और वाईएम देवस्थली को शामिल किया गया है। इस कमेटी के अध्यक्ष प्रदीप कुमार हैं और ये कमेटी 500 करोड़ रुपए से ज्यादा के NPA मामलों का अध्ययन करेगी। एस रमन फिलहाल सेबी के होल टाइम मेंबर और जल्द ही उनका कार्यकाल भी खत्म होने वाला है। चलिए रुक कर लेते हैं यहाँ से सीधे कमोडिटीज का। अमित सजेजा हमारे साथ मौजूद है फोन लाइन पर, एनालिस्ट है मोतीलाल ओसवाल कमोडिटीज से। कल हमने घरेलू बाजार में हाल ही की जो लगातार कमजोरी देखी गई थी उसके बाद एक रिकवरी देखी और करीब एक सवा एक परसेंट ऊपर बढ़कर क्रूड बंद हुआ। वहीं gold में भी हमने करीब 60-70 रुपए की मजबूती देखी। अमित हमारे साथ मौजूद है फोन लाइन पर। अमित गुड मॉर्निंग। पहले तो gold पर ही अपने व्यू बताइए। ट्रेंड तो नेगेटिव ही है लेकिन कल एक छोटा सा स्पॉट लेकर ये बंद हुआ। इस उछाल को यूज करना चाहेंगे बिकवाली के लिए या फिर कोई और व्यू है gold पर?
जी डेफिनेटली, जैसा आपने बताया कि आ, कल एक माइनर बाउंस बैक देखने मिला था, मैं इस रैली पे बेचने की सलाह देना चाहूँगा। डाउन साइड में हमें डॉलर टर्म्स में दोबारा बारह सौ चालीस तक के टारगेट दिख सकते हैं।
ठीक है,
MCX पर अट्ठाईस पाँच सौ दोबारा दिख सकता है।
ठीक है, gold पर बिकवाली की सलाह है। अट्ठाईस पाँच सौ के टारगेट, अट्ठाईस नौ सौ का स्टॉप लॉस आपको रखना है। कोई और कमोडिटी जो आप रेकमेंड करेंगे?
जी, बेस मेटल्स में हमने अच्छा खासा उछाल आते हुए देखा है। मैं कॉपर में बाइंग की सलाह देना चाहूँगा तीन सौ अड़सठ के लेवल पे तीन सौ पचहत्तर तक के टारगेट देखने मिल सकते हैं।
ठीक है, और रुपए पर क्या व्यू रहेगा आज के लिए?
देखिए, एक छोटी सी रेंज में ही है, बट रेंज का अपसाइड आज टेस्ट हो सकता है। Sixty four point five zero पे Buy किया जा सकता है, sixty four seventy five eighty के टारगेट्स के लिए।
ठीक है, चलिए शुक्रिया अमित आपका ये व्यू बताने के लिए। 6480 के टारगेट के साथ पोजीशन बनानी, 6435 का स्टॉप लॉस। एम कॉपर में ये Buy रिकमेंड कर रहे हैं, 368 के लेवल पर Buy पोजीशंस बनानी है, 375 का टारगेट, 365 का स्टॉप लॉस ये रिकमेंड कर रहे हैं। लेकिन हम यहाँ से सीधे आगे बढ़ेंगे और रुक करेंगे न्यूज इन फोकस का। सुमित हमारे साथ मौजूद भी हैं कुछ बड़ी खबरें लेकर। बताइए सुमित, क्या खबरें हैं?
इनफैक्ट एक कल वाली खबर का ही एक्सटेंशन कह सकते हैं दीपाली। कल एक खबर हमने दी थी न्यूज़ इन फोकस में ही, जहाँ पर आ, ये खबर की तीन जो कंपनियां हैं इसमें इलेक्ट्रो स्टील है, भूषण स्टील है और एसआर स्टील है, इनके इनको लेकर एसबीआई के कंसोर्शियम में कल एक बैठक थी, उस बैठक का आउटकम आया और आज भूषण पावर के साथ एक बैठक होने वाली है। आईडीबीआई बैंक का कंसोर्शियम इसे लीड करेगा। <clears throat> इनमें Insolvency और Bankruptcy Code के तहत इन्हें एनसीएलटी में रेफर कर दिया गया इन तीनों ही केसेस को। आ, कल एसआर स्टील के तो खबर आ गई थी जहां पर उनको एनसीएलटी में रेफर किया गया था, लेकिन अब भूषण स्टील और साथ साथ इलेक्ट्रो स्टील को भी रेफर किया गया।
हम्म, हम्म।
भूषण स्टील के लिए जो लेंडर्स उन्होंने दो विकल्प दिए हैं। पहला विकल्प तो ये है कि एस फोर ए के अंदर शामिल किया जाए, इसमें करीब करीब बावन परसेंट जो इनकी इनकी डेट है उसको कन्वर्जन की बात है। दूसरा एक बड़ा जो स्टील कंपनी है वो भी कंपनी के लिए प्रपोजल दे रहा है पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए में डेट के साथ खरीदने का, तो वो एक और विकल्प खुला हुआ है।
हम्म, हम्म।
इलेक्ट्रो स्टील के केस में हालांकि जो विकल्प है वो ये कि प्रमोटर्स में पंद्रह सौ करोड़ रुपए के एडिशनल लोन लेंगे ईडलवाइस से एक तरफ, या फिर वो जो प्रमोटर है वो खुद इसके अंदर रकम इन्फ्यूज करेंगे। तो ये दो विकल्प इनके सामने खुले हुए हैं, तो ये अहम चीज़ है। दूसरा भूषण पावर को लेकर एक अहम बैठक होने वाली है जिसमें भी उनकी जो फीट है उसको लेकर फैसला होगा और आईडीबीआई बैंक उसे लीड करेगा। इसके अलावा अगर एनसीएलटी में जाते हैं तो पहले तो 180 डेज का उन्हें टाइम मिलेगा, 270 डेज तक उन्हें कुछ ना कुछ फैसला लेना है। अगर ऐसा नहीं होता तो एनसीएलटी एसेट बेचने को लेकर फैसला ले सकता है। लेकिन मोर और लेस इन दोनों कंपनियों के लिए, पर्टिकुलरली भूषण स्टील के लिए और इलेक्ट्रो स्टील के लिए, तो एटलीस्ट अब थोड़ा रास्ता विजिबल होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। हालांकि एसआर स्टील के लिए ये बात कल साफ हो गई थी कि उन्हें एनसीएलटी रेफर किया, किया गया है। कोई भी अगर नहीं उनकी तरफ, कोई भी उनके लिए प्रपोजल अगर नहीं आता गोइंग फॉरवर्ड तो वहां पर जरूर असेट बिकते हुए दिखाई पड़ेंगे। लेकिन एज एज ऑफ now इन दोनों कंपनी के लिए एक अच्छा ट्रिगर है। हालांकि आज जो फैसला होना है वो भूषण पावर पे है। अगर सिमिलर सिचुएशन वहां भी आती है तो भूषण ग्रुप के लिए भी एक अच्छा ट्रिगर हो सकता है।
जी ठीक है, वैसे भी कई दिनों से जो हाईली लीवरेज कंपनीज है उसमें तो फोकस में बनी हुई हैं। हाई वॉलेटाइल मूव हम देख भी रहे हैं। भूषण स्टील का आपने नाम लिया, कल स्टॉक दस परसेंट नीचे था, उससे पहले सेशन में दस परसेंट ऊपर था, लेकिन ऊपर था, उसके बाद ये एक एक करेक्ट हुआ था एग्जैक्टली।
इनफैक्ट कल भी फर्स्ट हाफ में ऊपर था, सेकंड हाफ में उसमें बिकवाली आई।
तो इन्हीं इन्हीं स्टॉक्स पर थोड़ा सा कॉशियस रहे। खबर सुमित ने आपको बताई है कि भूषण स्टील, भूषण ग्रुप पर आप नजर रखकर चले, इलेक्ट्रो स्टील, स्टील को लेकर थोड़ी विजिबिलिटी आ सकती है, लेकिन वो तमाम अकाउंट्स जो कि ऑलरेडी बारह अकाउंट्स में शामिल हैं या फिर जो इनका एडिशन होना है टोटल फिफ्टी अकाउंट्स में, उन पर डेफिनेटली थोड़ा भी कॉशियस आप रहेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। शुक्रिया सुमित आपका ये खबर बताने के लिए। लेकिन आगे बढ़ेंगे, आपको बता दें कि अगर अपने ईपीएफ के पैसे से घर लेना चाहते हैं आप, तो इसके लिए आपको अब लंबा इंतजार करने की जरूरत नहीं है। ईपीएफओ ने तीन साल तक निवेश करने वालों को इस स्कीम का फायदा देने का ऐलान किया है, जो कि पहले पांच साल तक था। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ईपीएफओ ने एक ग्रुप हाउसिंग स्कीम लॉन्च की है, जिसमें सब्सक्राइबर्स ईपीएफ की 90 परसेंट रकम का इस्तेमाल घर के डाउन पेमेंट और ईएमआई चुकाने में कर सकते हैं। इस स्कीम के तहत सब्सक्राइबर्स को अधिकतम सवा दो लाख रुपए तक की ब्याज में छूट भी मिलती है। पीएफ सब्सक्राइबर को 10 सदस्यों वाली किसी हाउसिंग सोसाइटी का सदस्य होना चाहिए। और आम लोगों के घर का सपना पूरा करने के लिए सरकार लगातार कोशिश कर रही है। हाउसिंग फॉर ऑल के टारगेट को पूरा करने के लिए शहरी विकास मंत्रालय एक मॉडल पॉलिसी पर काम कर रहा है, जिसके तहत केंद्र और राज्य सरकारों की खाली पड़ी जमीन पर प्राइवेट बिल्डर सस्ते घर बनाकर देंगे। ऐसे जमीन जिसका भविष्य में कोई इस्तेमाल नहीं होना है, उसे बेहद कम दामों पर प्राइवेट बिल्डर को दिया जाएगा। इस तह इसके इस तरह जो सरकारी जमीन को अतिक्रमण से भी बचाने में मदद मिलेगी। सरकार लॉन्ग टर्म लीज पर प्राइवेट डेवलपर को जमीन मुहैया कराएगी। इसके लिए प्राइवेट डेवलपर को मामूली रेंट देना होगा। प्राइवेट डेवलपर की जिम्मेदारी प्रोजेक्ट की डिजाइनिंग, कंस्ट्रक्शन और फाइनेंसिंग की होगी और प्रोजेक्ट तैयार हो जाने के बाद प्राइवेट बिल्डर इसे केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार या फिर पब्लिक अथॉरिटी को सौंप देगा। पहले से प्रति यूनिट के हिसाब से तय रेट पर वो पैसे पब्लिक अथॉरिटी को दिए जाएंगे और बिल्डर को नीलामी के जरिए ये प्रोजेक्ट मिलेंगे, पर घरों के अफोर्डेबिलिटी के लिए अधिकतम कीमत पहले से तय होगी।
जैसा मैंने कहा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में आप प्राइवेट लैंड में भी बना सकते हैं, ऐसा नया प्रावधान हमने रखा है।
और बिजली मंत्री पीयूष गोयल ने कहा है कि जीएसटी लागू होने से बिजली दरें महंगी नहीं होंगी। उन्होंने कहा कि पावर सेक्टर एक जुलाई से जीएसटी के लिए पूरी तरह तैयार है। पीयूष गोयल ने कहा कि कुछ तकनीकी दिक्कतें थी जिसे अब सुलझा लिया गया है। उन्होंने कहा कि गलत सूचना फैलाई जा रही है कि ट्रेडर्स को से थर्टी सेवन रिटर्न भरने होंगे और अब ये बातें वो लोग फैला रहे हैं जो मौजूदा सिस्टम से जीएसटी में शिफ्ट नहीं होना चाहते। पीयूष गोयल ने कहा कि जीएसटी लागू होने से पावर सेक्टर का इनपुट कॉस्ट घटेगा, जिसका फायदा कंज्यूमर्स को होगा। उन्होंने कहा कि इसे लेकर वो रेगुलेटर से मुलाकात करेंगे और आपको ये भी बता दें कि कोयले को जीएसटी के पांच परसेंट के स्लैब में रखा गया है, जबकि फिलहाल कोयले पर बारह परसेंट टैक्स लगता है। चलिए फटाफट से आप कुछ ब्रोकर हाउसेस की रिपोर्ट्स और आपको बता देते हैं, जहां पर व्यू आया है। सीएलएसए का व्यू आया है टाटा मोटर्स पर। यहां पर उन्होंने सेल रेटिंग दी है। उनका मानना है कि वैल्यूएशंस एक्सपेंसिव हैं, इसीलिए 405 के टारगेट वो दे रहे हैं। उनका ये भी मानना है कि घरेलू और इंटरनेशनल मार्केट में थोड़े से कंसर्न्स इमर्ज हो सकते हैं, कंपटीशन क्योंकि बढ़ा है, तो यहाँ पर 405 का टारगेट है। दूसरा व्यू आया है सिटी का पेट्रोनेट पर। उनका मानना है कि पूरे ही ऑयल एंड गैस पैक में उनकी अगर कोई प्रिफर्ड पिक है तो वो पेट्रोनेट है।
वैल्यूएशंस थोड़े से स्ट्रेच्ड हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनको अट्रैक्टिव लगता है। 514 के टारगेट वो दे रहे हैं पेट्रोनेट पर। इसके अलावा क्रेडिट स्विस का व्यू पॉजिटिव है। एमएनएम पर आउट परफॉर्म रेटिंग उन्होंने दी है और उन्होंने जो टारगेट दिया है वो 1530 का दिया है। तो एमएनएम पर क्रेडिट स्विस का व्यू पॉजिटिव है, तो यहाँ पर भी आप नजर रख सकते हैं आज के सत्र में। हाल ही में जितनी भी रिपोर्ट्स आई भी इनफैक्ट एमएनएम पर वो पॉजिटिव ही रही हैं। एसजीएक्स Nifty अब लाल निशान में आ चुका है, अब तक तो बिल्कुल फ्लैट रेट कर रहा था, लेकिन अब ऑलमोस्ट नौ अंक नीचे एट सिक्स टू सेवन के लेवल्स पर है।